हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज का वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट हो सकता है आपके लिए, क्योंकि इस टॉपिक पर बहुत सारे लोग बहुत टाइम से मुझसे जवाब मांग रहे थे और मेरा जवाब हमेशा अलग होता था। आज भी वैसा ही है, पर शायद आपके काम का हो सकता है कुछ लोगों के लिए, सबके लिए तो शायद ना भी हो काम का। तो जिनके लिए काम का है ठीक है, जिनके लिए काम का नहीं हो तो वो जैसे ही टॉपिक शुरू होगा तो आप उसको स्किप कर देना, बंद करके चले जाना, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहली बात की एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है कि क्या जुए में recovery हो सकती है, गैम्बलिंग में recovery हो सकती है? तो मैंने हर बार इस बात का जवाब दिया है, एक मिनट, मैंने हर बार इस बात का जवाब दिया है कि जुए में recovery जैसी कोई चीज़ नहीं होती है। तो आप लोग ये सोचते होंगे कि यार जुए में अगर recovery जैसी कोई चीज़ नहीं होती है तो जो लोग आदमी पैसा हार गया तो मतलब उसका पैसा कभी वापस नहीं आता है, और फिर कई लोग तो दावा करते हैं कि भी हमारी recovery हो गई। तो पहली एक बात समझो कि भी मैं किस सेंस में ये कहता हूँ कि recovery नहीं हो सकती है, और आज के वीडियो में मैं अगर बोल रहा हूँ, बोलूँगा कि भी recovery हो सकती है तो किस तरीके से हो सकती है। तो आज का मेन हमारा जो वीडियो है वो इसके इर्द गिर्द है कि अगर recovery हो सकती है तो उसका तरीका क्या होगा। क्या वो तरीका वही जो झूठे सपने दुनिया दिखा रही है उस तरीके से होगा या recovery का कुछ अलग तरीका है। तो हो सकता है कि शायद कुछ लोगों के बात समझ में आए। सबसे पहले आप ये बात समझो कि भी जब मैं ये कहता हूँ कि भी recovery नहीं हो सकती जुए में, तो मैं ये कहता हूँ कि भी recovery का मतलब क्या, क्या होता है। recovery एक, एक साइकोलॉजी समझो। recovery कोई एक बार की जीत नहीं होती, recovery, recovery एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है। कई बार जीतने के बाद जा करके लगातार आप थोड़ा थोड़ा प्लस में आओगे और आपका अमाउंट बढ़ेगा, तब जाके आपका गया हुआ पैसा वापस आएगा, तब आप कह सकते हो कि मेरी जुए में recovery हुई है। मतलब ये एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है। एक दिन की जीत को आप recovery नहीं कह सकते, या दो दिन या चार दिन दस दिन की जीत को आप recovery नहीं कह सकते, क्योंकि आप दस दिन में पैसा हारे भी नहीं। आप जिस अमाउंट की बात कर रहे हो उस अमाउंट को हारने में भी आपने कई महीनों सालों लगाए हैं, इवन कई लोगों ने तो दशकों लगाए हैं, कोई दस दस पंद्रह पंद्रह साल में हारे हैं, बड़ी बड़ी रकमें हारे हैं। तो सबसे पहले इस बात को समझो कि जब मैं बोलता हूँ कि जुए में recovery जैसी कोई चीज़ नहीं होती है, इसका मतलब ये है कि जो आपने किसी से शर्त लगाई, मान लो आपने किसी से शर्त लगाई, सौ सौ रुपये की शर्त लगाई, वो शर्त आपकी Casino से लगी, वो आपकी किसी इंडिविजुअल व्यक्ति के साथ लगी, शर्त लगाई और आप वो शर्त हार गए, तो आपका सौ रुपये उसके पास चले गया, बात खत्म हो गई। आपने अगली बार फिर शर्त लगाई, फिर आप हार गए, फिर वो सौ रुपये उसके पास चले गया। तीसरी बार आपने फिर एक बार शर्त लगाई, इस बार आप जीत गए, तो क्या उसने वो दो सौ रुपये आप में से जो सौ सौ रुपये आप दो बार हारे थे वो वाले वापस किए? नहीं। इस बार आपने नई शर्त लगाई, इस बार आपकी शर्त सही बैठी और आप शर्त जीत गए, तो उसने आपको सौ रुपया दिया अपनी जेब से। वो जो सौ सौ रुपये दो बार गए वो तो चले गए, वो तो जीरो हो गए। अब आप ये कहोगे देखो मैं दो सौ हारा था, मेरे सौ वापस आ गए, तो सौ की recovery हो गई। ये इस मायने में तो देखने में थोड़ा बहुत समझने में ठीक लगता है, पर ये मूर्खों के हिसाब से ठीक है, पर जबकि ऐसा होता नहीं है। ये एक माइंड गेम है, एक साइकोलॉजी है। अगर आप इसको ये हमेशा वो दो सौ रुपये जो गए हैं उसको ध्यान में रख के करोगे तो आप तीसरी शर्त भी हारोगे, या तीसरी जीत गए तो चौथी पांचवी हार जाओगे, फिर छठी जीतोगे, फिर सातवीं आठवीं नौवीं हार जाओगे। मतलब ज़्यादा हारोगे कम जीतोगे, ज़्यादा अमाउंट हारोगे कम अमाउंट जीतोगे, और धीरे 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 आप हारते चले जाओगे, आपका लॉस जो है वो बढ़ता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि recovery दिमाग में है, वो दो सौ रुपये सौ सौ रुपये जो दो बार हारे थे वो ध्यान में है। अब जब आप किसी चीज़ को ध्यान में रखते हो, लॉस को, अपने घाटे को ध्यान में रखते हो, तो मतलब आप डर रहे हो, आप अपनी बेहतर परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हो, क्योंकि आपके ऊपर आपकी हार, आपका घाटा, आपका कर्जा आपके ऊपर हावी है, उस वजह से आप और हारते हो। इसलिए मैं बोलता हूँ कि जुए में recovery जैसी कोई चीज़ नहीं होती है। recovery करने जाओगे और पैसा जाएगा। आपकी इसी कमजोरी का फायदा बहुत सारे लोग उठाते हैं जो कहते हैं हमसे कोर्स खरीद लो, हमारे कोर्स खरीदने से आप जीतने लग जाओगे और आपकी recovery हो जाएगी। कोई कहता है मेरे साथ मिलके खेल लो, मैं recovery करवा दूंगा। कोई कहता है मेरी आईडी में पैसे जमा करवा दो या अपनी आईडी मेरे को दे दो, पासवर्ड दे दो, मैं आपको recovery करवा दूंगा। ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अगर recovery जैसी कोई चीज़ होती है और जो लोग दावा कर रहे हैं तो वो तो खुद अरबपति बने बैठे होते। ठीक है, अब आती है बात आज के मुद्दे पर, क्योंकि मैंने बहुत आप लोगों के पॉइंट से भी देख समझने की कोशिश करी और मैंने कहा चलो आपको आपकी भाषा में समझाते हैं। अब मैं ये कहता हूं कि चलो मान लेते हैं एक बार को कि recovery हो सकती है, मतलब आप recovery का मतलब ये है कि जो हमारा गया हुआ पैसा क्या वो वापस आ जाएगा? तो मैं कहता हूँ कि हाँ चलो आ जाएगा, और है भी एक परसेंट चांस, दो से तीन परसेंट लोग हैं ऐसे, और कितने लोग तो मेरे वीडियो के नीचे भी कमेंट करते हैं कि सर आपकी वजह से हमारा कुछ पैसा वापस आ गया, या अब हमारी हार कम जीत ज़्यादा होने लगी है, या कई लोग तो बोलते हैं कि हम, हम प्लस में भी हैं, क्योंकि वो साइकोलॉजी को समझे। मेरी कोई ट्रिक स्ट्रेटेजी से नहीं जीते, वो साइकोलॉजी। जब मैं बोलता हूँ छोटा छोटा जीतो, छोटा छोटा विड्रॉल करो, तो इसका मतलब है ये एक साइकोलॉजी है, ये कोई ट्रिक थोड़ी है। छोटा छोटा जीतना कोई ट्रिक थोड़ी है, ये, ये बात कोई ट्रिक थोड़ी हो सकती है, वो तो आपको आता है जीतना। तो recovery कैसे हो सकती है, मतलब आपका गया हुआ पैसा कैसे वापस आ सकता है? सबसे पहले आप एक बात ध्यान रखो, अभी ज़्यादा देर नहीं हुई है, पाँच मिनट ही हुए वीडियो को। अगर कोई ये सोच रहा है कि मैं कोई फॉर्मूला या कोई ट्रिक बताने वाला हूँ कि recovery कैसे हो सकती है, तो यहीं पर दो गाली मुझे देकर के निकल जाओ, आपका पाँच मिनट ही वेस्ट हुआ होगा। देखो, सबसे पहले एक बात ध्यान रखना, एक उदाहरण के साथ मैं समझा रहा हूँ, शायद आपके पल्ले पड़े।
और ये मेरा लाइव भुक्तभोगी भी हूँ। आप लोगों ने देखा होगा लोग खाना खाते हैं, मतलब ऊट पटांग खाते हैं, चाट पकौड़ियाँ खाते हैं और फिर धीरे धीरे उनकी तोंद निकल आती है। मोटे हो या ना हो पर पेट निकल आता है, है ना, और बहुत जल्दी निकल आता है। ऊट पटांग फास्ट फूड खाने लगो, जंक फूड खाने लगो, ऑयली तला छोले भटूरे तला हुआ ये सब खाने लगो, थोड़े टाइम के अंदर ही आपकी तोंद निकल आएगी। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों की ना शादियों के बाद तुरंत तोंद निकल आती है, क्योंकि वो बैठे बैठे रोटियां मिलने लगती हैं, पत्नी का प्यार अभी नया नया जागृत हुआ होता है, तो वो भी एक रोटी और लो, एक, एक पराठा और ले लो प्राणनाथ, आज क्या बात है कम खा रहे हो, और ऐसा करके फिर वो जो शादी जिस लड़के की हुई होती है वो लड़का फिर आदमी बन चुका होता है, उसकी तोंद बाहर निकल आई होती है, है ना, पेट निकल बाहर, आ, पेट निकल आता है बाहर। अब आप कहोगे यार ये बात कहाँ से बीच में आ गई। अब आप देखोगे जो पेट निकल आया बहुत जल्दी, वो पेट को जब कोई सौ में से शायद कोई पाँच परसेंट लोग चाहते तो सौ के सौ हैं, पर सौ में से पाँच परसेंट लोग ऐसे होते हैं, या लगभग पाँच परसेंट मान लो, या इससे भी कम, जो अपने पेट को अंदर वापस कर पाते हैं। कभी उनसे पूछना, ये मैं अपनी लाइफ का भी एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आप लोगों को। पेट अंदर से बाहर तो बहुत जल्दी होता है, फ्लैट पेट होता है, बहुत जल्दी बाहर आ जाता है। आप आलसी बन जाओ, ऊट पटांग खाने लग जाओ, एक्सरसाइज मत करो, खाओ पियो पड़े रहो, खाना खाते टाइम पानी पियो, ठंडा पानी पियो, बस आपका पेट बहुत जल्दी बाहर आ जाएगा। शुरू शुरू में बड़ी खुशी होती है जिसका पेट पहली बार बाहर आता है ना, बड़ी खुशी होती है कि अरे यार तोंद निकल आई, खाते पीते घर के लग रहे। बाद में वही पेट बोझ लगने लग जाता है। तो पेट बाहर मान लो अगर तीन महीने के अंदर आया है ना, वो पेट अंदर जाने में तीन साल लगते हैं। ये बाकी तो आते हैं ना सोना बेल्ट और ये दवाई खा लो और ये तेल मल लो और ये कर लो वो कर लो, सब बेवकूफ़ बनाने के धंधे। आऊंगा वही पॉइंट पे, इस उदाहरण को समझो। तीन महीने में जो पेट बाहर आता है उसको अंदर जाने में तीन साल लग जाते हैं, तब जाकर के वो पेट वापस उस पोजीशन पर आ पाता है। शुरू शुरू में मैंने भी शादी से पहले, और मतलब मैं, मेरी हाइट वैसे भी कम है, मेरा पेट इतना बाहर था मेरा पेट कि मैं टीवी देखते टाइम रिमोट अगर अपने पेट पे रख दूं तो वो गिरता नहीं था। मतलब एकदम मैं कभी वो फोटो शेयर करूंगा। और पिछले काफ़ी टाइम से मैंने, मतलब लगभग ढाई तीन साल से मैंने अनाज नहीं खाया है, मतलब बहुत कम खाया है, बहुत कम मौक़ों पर खाया है, रोटी नहीं खाई है, और फ्रूट सैलेड और ये सब कितने साल हो गए मुझे, एक्सरसाइज करता हूँ, स्विमिंग करता हूँ, अभी भी उस पोजीशन पे नहीं आ पाया जहाँ से ये बढ़ना शुरू हुआ था। सोचो आप, तीन साल हो चुके हैं मुझे, मतलब हेल्थ कॉन्शियस तो मैं शुरू से ही था। तो मैं आपको क्या समझा रहा हूं कि तीन महीने में आया हुआ पेट बाहर तीन तीन साल की कड़ी मेहनत के बाद अंदर जाता है, वो भी बहुत मुश्किल हो जाती है। आप समझिए मैं क्या कह रहा हूं। समझदार को इशारा काफी होता है। फिर जाकर के वो पेट कहीं अंदर होता है। सेम इसी तरीके से होता है, जो आपने पैसा शुरू शुरू में अमीर बनने के चक्कर में, जल्दी अमीर बनना, इजी मनी के चक्कर में, लालच के चक्कर में, दूसरे को देख करके, दूसरे के किस्से कहानियां सुन करके आपने जो पैसा बहुत जल्दी गवा दिया, उससे कम से कम समझ लो पाँच गुना से छः गुना ज़्यादा टाइम लगेगा उसको recovery करने में। अब आपको हो यार ये तो बड़ी बकवास वाली बात है, बड़े उदास हो गए हो गए आप, निराशावादी हो गए हुए, तो फिर सुन लो फिर उन लोगों की जो जलेबियां बेच रहे हैं कि आ जाओ हमारे पास, हम recovery करवा देते हैं। recovery एक प्रक्रिया है, ये ऐसा नहीं होने वाला कि आपने आपने जो आपने अगर वो कोई पैसा दो साल में गवाया है तो कम से कम कम से कम अगर बिल्कुल अपनी गलतियों से सबक सीखा है और अनुशासन के साथ चल रहे हो और दिमाग पर नियंत्रण काबू पा लिया है और किसी के किस्से कहानियों पे और किसी के दावों पर नहीं विश्वास करोगे अगर, तो जो पैसा आपने दो साल में गवाया है वो पैसा वापस आने में कम से कम चार साल लगेंगे। क्यों? वो भी अगर आपने गलतियों से सबक सीखा है। ऐसा इसलिए क्योंकि धीरे धीरे पैसा वापस आएगा। जैसे ही आप ज्यादा पैसा लाने लगोगे कि अरे मुझे तो समझ में आ गया, मैंने तो अपनी गलतियों से सबक सीख लिया है, मेरे पास तो ट्रिक स्ट्रेटेजी भी है, मेरा दिमाग पर भी नियंत्रण है, तो चलो मैं क्यों धीरे धीरे लाऊं, मैं थोड़ा ज्यादा ले आता हूं। क्या होता है, धीरे धीरे करके आप थोड़ा थोड़ा पैसा वापस लाते हो, ठीक है। जब वो थोड़ा थोड़ा पैसा वापस आने लगता है तो आपके अंदर एक आशावादी, आप आशावादी बनते हो, आपके अंदर आशाएं जन्म लेती हैं, पॉजिटिविटी आती है, आप ऑप्टिमिस्टिक बन जाते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। पर थोड़े दिन बाद जब ये प्रक्रिया चलती रहती है और आपका अमाउंट धीरे धीरे वापस आ रहा होता है, आपका घाटा कम हो रहा होता है, मुनाफा बढ़ रहा होता है, तब यही ऑप्टिमिस्टिक, आप ऑप्टिमिस्टिक बायस बन जाते हो, आप जरूरत से ज़्यादा आशावादी हो जाते हो, जिसकी जो नकारात्मक चली जाती है। कैसे कि आपने देखा कि अरे यार मैं तो ये तरीका अपना करके देखो जी मेरा तो पाँच लाख का लॉस था, अब मेरा लॉस धीरे धीरे जी साढ़े तीन लाख का रह गया है, फिर थोड़े दिन बाद आपके तो अरे तो तीन लाख का रह गया, अरे अब तो दो लाख अस्सी हजार का रह गया, तो मैं इतना क्यों वेट करूं, चलो मैं सेम स्ट्रेटेजी पे बड़ा प्ले करता हूँ, बड़ी चिप से प्ले करता हूँ, बड़ी बड़ी बेट लगाता हूँ, ज़्यादा खेलने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मुझे तो आ गया। यहाँ पर आप जरूरत से ज़्यादा आशावादी हो गए हो, ऑप्टिमिस्टिक बायस हो गए हो। और जैसे ही आप बड़ा प्ले करते हो, ओवर कॉन्फिडेंस में आते हो, अति उत्साहवादी बन जाते हो, वैसे ही आपका बहुत बड़ा लॉस हो जाता है। फिर आप वापस वहीं खड़े हो जाते हो जहां से चले होते हो, ठीक है। तो एक बात अपने भेजे में डाल लो, अगर आप recovery या अपना गया हुआ पैसा जो वापस लाना चाहते हो तो वो जितने समय के अंदर गया है उस समय के अंदर आपने जो भी अपनी गलतियों से सबक सीखा है, कई सारी कंडीशंस बता रहा हूँ। पहली बात, जो भी आपने आज तक किया और जितना पैसा गवाया, उसमें आपने जो भी सबक सीखा है, गलतियों से सबक सीखा है, वो सबक याद रहना चाहिए, दिमाग पर काबू और नियंत्रण होना चाहिए। दूसरा, आपको किसी और के किस्से, कहानियां, बड़ी बड़ी डींगे नहीं सुननी है, झूठे खोखले नकली वादों पर नहीं जाना है। जो लोग दावा करते हैं कोर्स बेच के recovery करवा देंगे, हमने एक करोड़ कमाया, दस करोड़ कमाया, ये सब बातें अगर आप सुनो ही ना, एक कान से सुन के दूसरे कान से मत निकालो, सुनना ही नहीं है, किसी की ऐड नहीं देखनी, किसी के बड़े बड़े दावे नहीं, सिर्फ मदमस्त हाथी की तरह अपनी चाल चलते रहना है। तब जाकर के आपने जितने समय में पैसा गवाया है उससे सबक सीखा है, तो आप उसके दुगने समय के अंदर वो पैसा वापस लाओगे। पर इसमें एक बहुत बड़ी गलती है जो सभी लोग करो, करते हैं, ज़्यादातर 99% लोग करते हैं कि जब थोड़ा-थोड़ा करके वो बिल्कुल सही चल रहे होते हैं, उनका पैसा वापस भी आना शुरू हो जाता है, वो फिर ओवर कॉन्फिडेंस में आके लास्ट में एक बार में बड़ा हाथ मारने के चक्कर में गलती करते हैं और फिर जहां से चले होते हैं वहीं आ जाते हैं। तो ये गलती मत करना, ठीक है। तो recovery पॉसिबल है, recovery हो सकती है, गया हुआ पैसा वापस आया आ, आ सकता है, पर उस तरीके से नहीं जो शॉर्टकट आप लोग अपनाना चाह रहे हो, उस तरीके से नहीं जो लोग दावे कर रहे हैं, यूट्यूब पर बैठ के दावे कर रहे हैं कि हम recovery करवा देंगे, या मेरे वीडियो के कमेंट में आप देखना कई सारे कमेंट होते हैं कि जिस भाई को recovery करवानी हो संपर्क करें, ये करें वो करें। ये सब इस तरीके से नहीं होगा, इस तरीके से नहीं होगा। ये सब ठग है। आप ये ये ठग भी नहीं है, ठग कहना तो इनके फिर भी इज्जत देना होगा। ये वल्चर है, वल्चर गिद्ध है, ये मरे हुए का मांस खाते हैं, जो ऑलरेडी घाटे में है ये उससे और नोच रहे हैं उसको मुनाफा दिखा करके, उसको बुलाते हैं फुसला करके, और जो पहले ही घाटे में होता है उससे उसका और पैसा लेते हैं। क्योंकि अगर इनको आपका पैसा लाना वापस आता है तो फिर ये खुद क्यों नहीं करोड़पति बन जाते, अरबपति बन जाते? पर ये है नहीं, है नहीं, इसलिए दिखाना पड़ता है, तो ये झूठी कहानियां सुनाते हैं। तो आप समझे recovery का, recovery एक प्रक्रिया है, एक बार, दो बार, दस बार जीतने को recovery नहीं कहते हैं। recovery का मतलब यह कि आपका गया हुआ पैसा वापस आ गया और अब आपने जुए को अलविदा कह दिया, इसको recovery कहते हैं। अगर गया हुआ पैसा वापस आ गया और आप लगातार खेल रहे हो तो फिर आपके डूबने का संभावना पूरी तरह बरकरार है। जुआ छोड़ दो, जुए में बर्बादी के अलावा कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। एंड रिजल्ट जीरो है जुए का। इसको करियर नहीं बना सकते, इससे आप अपने रोज के घर के खर्चे नहीं निकाल सकते। और जो ऐसा दावा कर रहे हो उनमें से 99% झूठे हैं, झूठ बोल रहे हैं।
दस दिन खर्चा निकालने को खर्चा निकालना नहीं कहते हैं, क्योंकि ग्यारहवें बारहवें दिन वो बर्बाद हो चुका होता है, पर वो दस दिन में आपके सामने जो डींगे हाँक चुका होता है, इस चक्कर में वो ग्यारहवें बारहवें दिन के घाटे नहीं बताता है। तो ये काम मत करो, इन बातों में मत आओ। जो आपने किया है आज तक उससे सबक सीखो, और जो भी अपना घाटा बर्दाश्त कर सकते हो उनको recovery वगैरह के चक्कर में भी नहीं पड़ना चाहिए। जुए को अलविदा कह दो, कुछ नहीं रखा है इसमें। ये एक साइकोलॉजिकल गेम है, ये माइंड गेम है, इसमें ये आपको धीरे धीरे खा जाएगी पूरी दीमक की तरह। बाकी आपकी मर्जी, ठीक है। Okay, good bye, thank you.